नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आपकी अपनी E Kaksha में स्वागत है। हम लोग आज जो है इस वीडियो में norton theorem से रिलेटेड जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। norton theorem जो है ऑलरेडी मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है, तो उसका जो है लिंक मैं कार्ड में डाल दूंगा, आप पहले वो देख लें जिससे कि आपको norton theorem समझ में आ जाए, फिर आप यहाँ पे वो उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं इस न्यूमेरिकल पे। इस न्यूमेरिकल में क्वेश्चन में कहा गया कि find current in six ohm resistance, यानी कि ये जो छः ओम है इसमें करंट फाइंड करने के लिए आपको कहा गया है। तो जिस भी रेजिस्टेंस में करंट फाइंड करने के लिए आपको बोलेगा वो रेजिस्टेंस आपका हो जाएगा लोड रेजिस्टेंस, यानी कि आर एल। तो यानी कि आर एल की वैल्यू कितनी हो गई है, छः ओम हो गया है। अब यहाँ पर जो भी करंट फ्लो करेगी वही हमारा क्या होगा, I L होगा। तो हमें I L की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसको देखते हुए अब हम लोग आगे क्या करेंगे, सबसे पहले आर एन की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो आर एन की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे कैलकुलेशन फॉर आर एन, और उसके लिए फिर हम लोग दोबारा यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो डायग्राम ड्रॉ कैसे करना है, सबसे पहले होता है क्या कि replace the load resistance from the network. ये लोड रेजिस्टेंस को हटा देते हैं, पहला स्टेप है। तो पहला स्टेप आप देखिए, मैं यहाँ पे डायग्राम बना रहा हूँ, उसके बाद आपको स्टेप्स वन बाय वन समझा दूंगा। तो ये डायग्राम बन रहा है। तो आपको क्या करना है, जब भी आपको डायग्राम बनाएंगे आप तो हमेशा आप जो है लोड रेजिस्टेंस को हटा देंगे और जहाँ जहाँ पे भी सोर्स लगे हुए हैं उन सभी सोर्सेस को जो है आप इंटरनल रेजिस्टेंस से रिप्लेस करना है। तो इसलिए आप वहाँ पे पहले स्पेस छोड़ देंगे और उसके बाद इंटरनल रेजिस्टेंस से हम लोग रिप्लेस करेंगे, क्योंकि अगर वोल्टेज सोर्स है तो उसको शॉर्ट सर्किट करना होता है और अगर करंट सोर्स है तो उसको ओपन सर्किट करना होता है। तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे क्या किया है, लोड रेजिस्टेंस को हटा दिया और सभी सोर्सेस की जगह स्पेस छोड़ा हुआ है। अब हम इनको रिप्लेस करेंगे। तो ये वोल्टेज सोर्स है, तो वोल्टेज सोर्स को कैसे रिप्लेस किया जाएगा, शॉर्ट सर्किट से। ये भी वोल्टेज सोर्स है तो इसको भी कैसे रिप्लेस करेंगे, शॉर्ट सर्किट से। ये भी वोल्टेज सोर्स है तो इसको कैसे रिप्लेस करेंगे, शॉर्ट सर्किट से। तो इस तरीके से हमारा ये नया डायग्राम बन गया, किसके लिए, आर एन के लिए। और अब जो भी आपकी ए और बी के बीच में रेजिस्टेंस होगा वही क्या कहलाएगा, आर एन कहलाएगा। तो अब हम यहाँ पे आर एन की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो R N is equal to क्या होगा, आप देखें तो यहाँ फोर और ये फोर और दोनों आपके पैरेलल में और उसके साथ टू जो है सीरीज में है। तो four parallel four plus two, यहाँ फोर पैरेलल फोर, यानी कि इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा four into four divided by four plus four plus two. तो ये आ जाएगा दो और ये आ गया दो, तो यानी कि दो प्लस दो कितना हो गया, चार ओम। यानी कि आर एन की वैल्यू कितनी हो गई, फोर ओम हो गई। अब हम लोग कैलकुलेट करेंगे नॉर्टन करंट, यानी कि I N की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो उसको कैलकुलेट करने के लिए पहले लिख लेंगे कैलकुलेशन फॉर I N के लिए मैंने ये डायग्राम ऊपर से यहाँ पे फिर से कॉपी पेस्ट कर लिया है, जिससे कि बस आपको जो है थोड़ी सुविधा होगी बनाते कैसे हैं ये देखने के लिए। तो इसमें पहला स्टेप क्या कहलाता है, फर्स्ट स्टेप होता है आपका कि किसी भी जब भी आपको I N calculate होगा, कोई भी सर्किट होगा, तो आप इस सबसे पहले जो है लोड रेजिस्टेंस को हटा के और पूरा का पूरा network as it is draw कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ साइड पे, तो देखिए ये डायग्राम बन जाएगा। आप देखें तो यहाँ पे सिर्फ हमने लोड रेजिस्टेंस को हटाया और बाकी का पूरा का पूरा diagram as it is draw किया है। अब आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, इन दोनों टर्मिनल को यानी कि लोड टर्मिनल को शॉर्ट सर्किट करना है। तो शॉर्ट सर्किट कर देंगे इसको, और यहाँ पर अब जो भी करंट फ्लो कर रही होगी वही करंट हमारी क्या कहलाएगी, I L कहलाएगी। तो आप देखें यहाँ पे दो लूप दिख रहा है हमको, एक ये लूप ये है, एक ये है। इसको सॉल्व करेंगे और ये जो डायग्राम है मैं इसको अभी यहाँ हटा देता हूँ। तो देखें यहाँ दो लूप है, दो लूप में आप लूप एनालिसिस का इस्तेमाल करके जो है करंट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। लूप एनालिसिस अगर आपको जानना है तो आपको मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, वो मैं यहाँ पे कार्ड में डाल दूंगा, आप उसको ज़रूर देखें। तो देखिए यहाँ पे जो है आ, मैं एज्यूम कर लेता हूँ करंट, ये है हमारी I one और यहाँ पर करंट है आपकी आई टू, और इसके अकॉर्डिंग हम लोग जो है लूप एनालिसिस में प्लस माइनस भी लिख लेंगे। तो ये प्लस माइनस प्लस माइनस, यहाँ पे प्लस और माइनस, ये कर लिया। अब इसके बाद हम one by one KVL apply करेंगे। तो लिखेंगे apply KVL in loop one, और ये लूप वन में जब केवीएल अप्लाई करेंगे और सपोज मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ तो क्या होगा, प्लस से माइनस जा रहे हैं तो minus four I one minus four, देखिए यहाँ पे प्लस से माइनस आए तो प्लस से माइनस आएंगे तो माइनस फोर, और यहाँ पे दो करंट है I one minus I two. फिर यहाँ आएंगे तो देखिए माइनस से कहाँ जा रहे हैं, प्लस की तरफ, तो लिखेंगे प्लस फाइव। फिर और आगे आएंगे तो माइनस से प्लस की तरफ जाएंगे तो क्या लिखेंगे, plus three is equal to zero. तो इस तरीके से फर्स्ट लूप की इक्वेशन बन जाएगी और इसको अरेंज करेंगे तो हमें मिल जाएगी इक्वेशन। देखें तो minus eight I one plus four I two is equal to five plus three eight, इधर आएगा तो आ जाएगा माइनस एट। ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। तो इस तरीके से फर्स्ट लूप में आ गया। अब ऐसे ही हम लिखेंगे सेकेंड लूप के लिए और लिखेंगे क्या, apply KVL in loop two, apply KVL in loop two, और इसके बाद यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ देखें टू से, तो प्लस से माइनस की तरफ जाएंगे तो क्या लिखेंगे, माइनस टू, और करंट कितना है आई टू, यहाँ की करंट कितनी है आई टू। फिर प्लस से माइनस की तरफ जाएंगे तो क्या लिखेंगे माइनस फोर, फिर और आगे आएंगे तो माइनस, देखिए प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं तो क्या लिखेंगे माइनस फाइव, और इसके बाद अब यहाँ पर रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस में यहाँ पे प्लस माइनस मैंने इस लूप के लिए नहीं लिखा था, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। क्या होगा आपका करंट, आप देखें तो ऐसे जा रही है नीचे से ऊपर की तरफ, तो ये प्लस होगा और यहाँ पे माइनस होगा। तो यहाँ पे क्या लिखा जा सकता है, प्लस से माइनस अगेन जा रहे हैं तो लिखेंगे minus four times I two minus I one is equal to zero. Loop complete हो गया, जहाँ से चले तो वहीं आ गए, तो लूप कंप्लीट। तो इस तरीके से हमें ये इक्वेशन मिल जाएगी। अब हमें क्या करना है, इसको फिर से अरेंज करना है। तो अरेंज करेंगे तो यानी कि I one का टर्म क्या आ रहा है हमारा, देखिए तो I one यहाँ पर एक है, वो है four I one minus four two, यहाँ आई टू यहाँ पे, फोर यहाँ पर, तो हो गया माइनस सिक्स आई टू, और यहाँ पे प्लस नाइन आएगा, माइनस नाइन आएगा और इधर जाएगा इक्वल टू के इस तरफ आएगा तो कितना आ जाएगा प्लस नाइन, तो five plus four minus nine है, इस तरफ आया तो प्लस नाइन। तो ये हो गया इक्वेशन नंबर हमारी टू। अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे वन और टू को, तो हमें क्या मिल जाएगा, I one और आई टू की वैल्यू मिल जाएगी। तो हम लिखेंगे on solving equation first and second we get, क्या क्या मिलेगा हमको, हमें मिलेगा I one is equal to, तो हमें वैल्यू क्या मिली है I one की 0.375 एम्पियर और आई टू की वैल्यू मिली है माइनस का 1.25 एम्पियर। तो इस तरीके से जो है I one I to हमें मिल जाएगा। अब हमारा यहाँ पर मोटिव क्या था, I L की वैल्यू निकालना। तो I L की वैल्यू निकालने के लिए आप अगर यहाँ देखें ध्यान से तो I L जो है ए और बी इस ब्रांच की करंट है, और यहाँ पर अगर आप जो आपने माना है करंट I to उसकी डायरेक्शन भी क्लॉकवाइज है और ये दोनों से मैच कर रही है। तो मैच कर रही है तो यानी कि I L की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, आई टू के बराबर हो जाएगी। और यहाँ पे ध्यान दीजिए आई टू की वैल्यू नेगेटिव आई है, तो नेगेटिव का मतलब सिर्फ इतना है कि जो हमने यहाँ पे डायरेक्शन मानी है क्लॉकवाइज वो एक्चुअली में एंटी क्लॉकवाइज होगा, और जब आप अगर कोई इसको एंटी क्लॉकवाइज मान के करेगा तो यहाँ पे वैल्यू ऑटोमेटिकली क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। तो अब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, देख सकते हैं कि हमें डायग्राम से दिख रहा है, हम लिखेंगे from circuit diagram I N is equal to I two and I two is equal to minus one point two five ampere. और अगर कोई लिखना चाहे डायरेक्शन भी तो डायरेक्शन भी आप लिख सकते हैं ए टू बी, वैसे डायरेक्शन की कोई आवश्यकता यहाँ पे नहीं है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, नॉर्टन इक्विवेलेंट डायग्राम ड्रॉ करना है। तो नॉर्टन इक्विवेलेंट डायग्राम होता है, तो ये डायग्राम है आपका नॉर्टन इक्विवेलेंट डायग्राम, और इसका जो I L का वैल्यू होता है वो होता है आपका I L is equal to I N into R N divided by R N plus R L, यानी कि करंट डिवीजन रूल का इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, वैल्यूज रख देनी है। वैल्यू रखेंगे तो I N की value minus one point two five है, आर एन की वैल्यू जो है अभी हम लोगों ने यहाँ पे कैलकुलेट किया था, तो आप ऊपर देखें आर एन की वैल्यू है आपका यहाँ पे फोर, और आर एल भी चाहिए होगा तो आर एल कितना है सिक्स। तो अब हम यहाँ पे सभी वैल्यूज़ को यहाँ नीचे आके इक्वेशन में रख देंगे। तो ये आपका है फोर अपॉन आर एन है फोर प्लस आर एल की वैल्यू जो है वो सिक्स है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी वैल्यू मिल गई माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। तो अब यहाँ नेगेटिव का क्या मतलब है? नेगेटिव का सिर्फ इतना मीनिंग है कि जो हम यहाँ पे डायग्राम में दिखा रहे हैं ए से बी की तरफ, एक्चुअली में जो करंट होगी वो क्या होगी, बी से ए की तरफ होगी, ठीक है। और इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको इसमें मैग्नीट्यूड लिखना है तो I L की वैल्यू होगी पाँच पॉइंट फाइव एम्पियर, यानी कि अगर आपसे कोई कहता है कि सिर्फ जो है छः ओम में, यानी क्योंकि आर एल की वैल्यू जो है सिक्स ओम था, तो छः ओम में करंट निकालो, तो छः ओम में करंट निकालना है तो वो वैल्यू मैग्नीट्यूड में कितनी होगी, पॉइंट फाइव। अगर आपको डायरेक्शन भी लिखना है तो ठीक है, यहाँ डायग्राम बना के आप दिखा सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा वीडियो। और आगे कहना चाहूँगा कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियोस को जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है जिसको भी इसकी आवश्यकता है उसके साथ आप शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।